तो आज था मेरा बड़े तो हम लोग गए डिनर पे बाहर आज बिलकुल मन नहीं था कि कुछ में व्लोग शूट करूँ तो ये पूरा व्लोग शूट किया है हमारे विवेक भाईया ने जिनको आपने पहले के व्लोग में देखा होगा सो आज हम और संध्या की फैमिली चुकि मेरी वह अच्छी फ्रेंड है तो बस हम दोनों नहीं बाहर डिनर करने का प्लान किया था आज मैंने दिन भर मस्ती करी दिन भर मस्ती करी सेफ और सेफ मैंने आराम किया है घर पे लोग की विशेज एसेप करिंगे फोन कॉल्स रसीव क सबसे कुछ लोग मिलने भी आए यहां पर होटल में केवल मैं और संध्या की फैमिली उपर थे क्योंकि संध्या का बच्चा थोड़ा सनौटी है तो हम लोग थोड़ा इस पेस चाहते हैं कि लोगों को भी द्रिस रबना हो और हम लोग भी अच्छे से इंजॉय कर चुके हैं तो हम लोग आ चुके थे ऊपर यहां पर शोर होने वाली थी केक कटिंग उससे पहले हम कुछ चुनिंदा और खास लोग थे केक कट चुका है और बारीया अपके खाने की तब मेरे हैस्बने केक खिलाया है साथ में मेरी बेटी जिसको मैंने सबसे पहले केक किलाया और इदर बच्चा पारटी यानि कि राजा राजा नहीं कहना चाहते राजा खाते अपनी मम्मा कि यान से केक तो दिव्यान शुकर मैंने केक खिला इदर संधिया ने मुझे केक खिलाया और बस इस तरीके से शुरुआत हुए हमारे आज के बढ़े की पारटी की संधिया मना कर रहे है कि रहनी दूराजा वो इतना नहीं खाते लेकिन नहीं केक तो बच्चों को क्या ब्लॉग में भी डालना था हम दोनों तीन-चार दिन से एक साथ मस्ती कर रहे हैं समझ लीजिए इदर आ चुका है केक तो सब लेंजॉए कर रहे हैं और राजा थोड़ा शर्शितानी कर रहे हैं तो राजा की वीडियो कॉल कर आई जा रही है राजा के मैम से कि कि राजा मैं हम से बहुत डढ़ते हैं और इदर आनाहा कुम मस्ती कर रही हैं हम लोग का केक आ चुका है हाला कि राजा पहरे ही केग खा चुके हैं फिर से केक आया है तो केक राजा किसी को खाने नहीं दे ना चाहते है इसलिए राजा शोर मचा रहे हैं अब आ छुके है index यह इसक एक दूसरे को केक खिलाते हुए खाते हुए केक सच में पॉर्ट टेस्टी था इधर मेरी बारी आई हैस्बन ने फिर से मुझे केक खिलाया इस तरीके से हम लोग सूप पीते हुए सारा हम लोगों का दिमाग लगा था राजा पी कि राजा पता नहीं क्या हो गया था राजा कुछ अपसेट हो गया थे राजा रो रह थे विवेक भीया उन्हें समालने में जूटे हुए थे फिर से राजा को पसंदा इतना जड़ा केक कि में के लिए फिर से पेस्टी ओडर की और राजा बहुत खुश हुए कि मुझे दुबारा केक खाने को मिला कर्मिला के बस बहुत अच्छा सा महौल था हम दोनों की फैमिली इस ते सिर और मेरी फ्राइड और मन्चुरियन की प्लेट जिस पर सब की नजर थी कि मैंने का कि मैं पनी रोटी ये सब नहीं खाने वाली मुझे नहीं पसंद आता है सब बहुत जाड़ा मुझे स्नैक्स औ अगर आज मेरे हैजबे नहीं पूरा खाना मुझे खिलाएंगे क्या फिर इनकी विवारी आई इन सब की प्लेट लगी जो जिसका मन्ता वो और किया गया मैंने तो अपना फ्राइड राइस और मंचुरियन फिनिश किया भाईया या पर मुझे धे सारी ब्लेसिंग दे रह खाता इनके तो पूरा खाना पापा ने आज खिलाया है बाबू को और यही बाबू व्लाग में भी बोल ले है कि आज मम्मा फ्री है और मैं खा रही हूं पापा के हाँ से खाना इदर गर्म गर्म खाना सर्व हो रहा है सब के पसंद का और इदर राजा भी भाईया के हवाले थे राजा मोसली भाईया के हाँ से बाहर खाना खाते हैं संद्या यहाँ पर फ्री थी और भाई फिर से मेरी बारी भाई स्पेशल डे था मेरे लिए बर्डे था और इदर राजा घूम फिर के फिर आ गए हैं इदर आया गुराब जाओ मुझे की बहुत गर्म था तो भाईया पहले हिदाय दे चुके थे कि प्लीज अभी मत खाईयेगा बहुत हाउट है सुपर हाउट है इस तरह के से हमने अपना डिनर फिनिश किया अब बारी है बाहर निकलने की के बैस जो हमें सुकून चाहिए था इंजोई जिस तरह के चाहिए था फुली आराम दायके इंजॉयमेंट से फ कुछ खास लोगों के साथ में वह हम ने किया अब हमने होटल से हम लोग बाहर निकल ले हैं और आज मेरा कुछ सूट करने का मन नहीं था लेकिं ये सारा व्लोग आज भाईया नहीं यानि की विवेक भाईया नहीं सूट किया है थाइंकी सो मस् टू हिम हमारा दिन बनाने के लिए शायद वो आए तो हम लोग ने आपको के दिखाया कि आज हमने बाहर डिनर किया अधरवाइस हम लोगां के प्लान नहीं था कि कुछ शूट करेंगे व्लोग अपना दे में आज कुछ आराम दाया कुछ अपनी तरीके से सेल्बेट करने चाहती थी लेकिन ठीक है शूट हो गया वह भी बहुत अच्छा इधर बाग आज जो लहीं थी संध्या को लग रही थी ठंट मोली थोड़ा सा सेख लेते हाथ बने का जरूर और फिर हम पहुंचे घर घर पर जना बोली भाई हमने जो कि दिया था वो तो आपने कैप्चर ही नहीं किया तो मैंने का अज कुछ मन तो था नहीं व्लॉग बनाने का लेकिन चले जो ब्लॉग वन ही गया है तो मैं दिखा देती कि नहीं मुझे बहुत ही प्यारी सी रिस्ट वाज दी है बहुत खुब सुरा सी थांकी सो मच भी और यह चॉक्लेट लाए थे मुझे पहले ही दे दी देगे रहने का चले आपका मने तो शूट कर देती है व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं हाना कि सुबह से मैं मीठा खाई रही थी कुछ स्टाफ के लोग भी आय थी मेरे बहुत सा बहुत प्यारा सा केक लेके और चॉकलेट लेके तो सालिबेशन तो पूरा दिन आज हमने एंज्वाई किया थैंकि सो मस्टू एवरी बंजीर में विश्क किया कॉल किया थैंकि सो मस्टू बटम आप में हट था